Hello friend, welcome to the Noble Profession. Myself Aastha स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं सी सी एच एन एग्ज़ाम से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन लेके आ चुकी हूँ। I think U P N H M की साइट पे आपने देख लिया होगा कि सी सी एच एन एग्ज़ाम का जो शेड्यूल है वो आ चुका है और उस नोटिफिकेशन में बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड की गई हैं, जैसे कि एडमिट कार्ड कब आएगा, रिज़ल्ट कब आएगा, यहाँ तक कि आपको सर्टिफिकेट कब मिलेगा और साथ में कुछ टर्म एंड कंडीशंस दिए हुए हैं एग्ज़ाम के रिगार्डिंग कि कितने अटैम्प्ट में आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, कितने मार्क्स पाने हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल सारी डिटेल दी गई है। तो उसी के रिगार्डिंग मैं बात करने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। ये वीडियो उन लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो सी सी एच एन एग्ज़ाम से रिलेटेड कुछ क्वेरीज रखते हैं और उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है जो थर्टीन ऑफ मार्च को जिनका एग्ज़ाम होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर इसके बाद भी अगर आपको कोई कमेंट रह जाता है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आज है दो मार्च और दो मार्च को ही ये एन एच एम की साइट पे ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है। और ये नोटिफिकेशन मतलब जो सी एच ओ सेंटर्स थे वहाँ पे पहले ही शायद दे दे, दे दिया गया था, तो अभी ये ऑफिशियली आया हुआ है, तो इसमें सारी चीज़ें दी गई हैं। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो कि ये जो सेशन था सी सी एच एन का वो नवंबर 2021 से मार्च 2022 का था, मीन्स छः महीने का नहीं था, चार मंथ का ही कह सकते हैं। आप इसमें देख सकते हो कि फर्स्ट पॉइंट से मैं बताऊंगी आपको, फाइनल एग्जामिनेशन जो था वो C C H N course complete होने के बाद लिया जा रहा है और थ्योरी एग्ज़ाम जो कंडक्ट किया जाएगा वो आपका के जी एम यू सेंटर पे होगा और के जी एम यू होगा examination form for the student. ये लगभग आप लोगों ने फिलअप कर दिया होगा, मीन्स ये प्रोसेस आपने कर लिया होगा। डायरेक्ट हम पॉइंट वाली बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं submission of examination form. I think सारे स्टूडेंट ने एग्जामिनेशन फॉर्म भर दिया होगा, तीन तक ये पूरा फॉर्म एग्जामिनेशन का फिल हो जाएगा। एडमिट कार्ड जो है आपको चार मार्च को मिलेगा और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम दो होंगे, इंटरनल और एक्सटर्नल, वो पाँच से दस के बीच में हो जाएगा, पाँच से दस मार्च के बीच में। और सबमिशन ऑफ प्रैक्टिकल मार्क्स, जो आपके प्रैक्टिकल के मार्क्स मिलेंगे वो ऑफिस से आपका बारह तारीख को सबमिट हो जाएगा के जी एम यू में। Tentative date of theory examination जो आपका फाइनल एग्ज़ाम रहने वाला है, मेन एग्ज़ाम, वो थर्टीन मार्च को होने वाला है। फिर उसके बाद से आपका रिजल्ट जो होगा नाइनटीन मार्च को फाइनली डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और जो आपके सर्टिफिकेट होंगे वो आपको फोर्थ वीक ऑफ मार्च, मतलब लास्ट में मार्च के आपको जो सर्टिफिकेट होगा सी सी एच एन का वो मिल जाएगा। और उसके साथ ही आपकी ज्वाइनिंग, मतलब मार्च के बाद अप्रैल फोर्थ वीक में तो ये आया, अप्रैल में आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो अब इस एग्ज़ाम में बैठने के लिए कुछ क्राइटेरियाज होंगे जो आपको शायद बता दिए गए होंगे, आप यहाँ पे भी देख सकते हो। सबसे पहले कोई भी स्टूडेंट है थ्योरी एग्ज़ाम में अगर अपीयर होने के लिए आपको सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस होने चाहिए। साथ में और जो इंचार्ज है उनके अंडर में आपको उनके डिटर्मिनेशन में ही प्रोग्राम कंडक्ट किया जाएगा। The duration of theory paper, आपका जो थ्योरी पेपर होने वाला है तेरह तारीख को वो तीन घंटे का होने वाला है और उसमें टू हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और हंड्रेड मार्क्स के होंगे, मीन्स हाफ मार्क्स आपको मिलेंगे एक एक क्वेश्चन के। एक क्वेश्चन के आपके आधे नंबर मिलेंगे और इसमें कोई भी मार्क माइनस मार्किंग नहीं होगी। और साथ में जो क्वेश्चंस होंगे वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में होंगे, यहाँ पे हिंदी में आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, हिंदी वर्जन आपको एग्ज़ाम में नहीं मिलेगा। और theory examination will be conducted in K G M U, यहाँ पे देख सकते हो कि के जी एम यू पे ही आपका सारा एग्ज़ाम होगा। अगर कोई भी ड्यू होता है regarding theory examination process respective P S Cs will be immediately accordingly, तो अगर कोई भी प्रोसेस होता है तो उनको इन्फॉर्म किया जाएगा। प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की बात करें तो आपका एट्टी परसेंट अटेंडेंस होना चाहिए प्रैक्टिकल में। Practical examination will be conduct in respective clinical site hospital each study programme. Means practical जो एग्ज़ाम होगा आप जहाँ पे भी ट्रेनिंग करते हो तो C S C, P S C और जो आपका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहाँ पे होगा। और इसमें दो चीज़ें दी गई हैं, इंटरनल प्रैक्टिकल एग्ज़ाम और फाइनल प्रैक्टिकल एग्ज़ाम। तो जो इंटरनल एग्ज़ाम होगा वो आपके इंटरनल एग्ज़ाम कंडक्ट किए जाएंगे सी एस सी पे, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पे, और इंटरनल प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में आपको फोर्टी मार्क्स मिलेंगे। और इसमें फोर्टी मार्क्स में क्या है कि दस मार्क्स और पाँच मार्क्स आपको मिलेंगे इवैल्यूएशन के लिए, मतलब आपको दो केस लेने पड़ेंगे, एक लॉन्ग केस और एक शॉर्ट केस। तो लॉन्ग केस जो होगा पाँच नंबर का होगा और जो शॉर्ट केस होगा, सॉरी लॉन्ग केस जो होगा दस मार्क्स का होगा और शॉर्ट केस जो होगा पाँच मार्क्स का होगा। और आपको लॉग बुक के टेन मार्क्स मिलेंगे। इवैल्यूएशन फॉर्मेट लास्ट में दिया गया है किस पे आपको मार्क्स मिलेंगे। और फाइनल एग्जामिनेशन में जो एग्जामिनर आएंगे वो भी आपको इसमें भी पूरे डिटेल दिए गए हैं। अगर मान लीजिए किसी सेंटर पे फिफ्टी स्टूडेंट से ज़्यादा हैं तो उनको दो दिन में एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा प्रैक्टिकल का। फिफ्टी से कम है तो एक दिन में प्रैक्टिकल हो जाएगा। और जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा वो पूरा जी आई ओ प्रोटोकॉल पे बेस्ड होगा। Student will be assigned two cases, हर एक स्टूडेंट को दो केस लेना होगा, एक लॉन्ग केस और एक शॉर्ट केस। वाइबा जो होगा आपका उसमें एक लिमिटेड टॉपिक्स दिए गए हैं कि इतने ही टॉपिक्स से आपका वाइबा होगा, जो आपने केस स्टडी किया उससे, फिर डिजीज़ कंडीशन से, disease identification of equipment article, मतलब अगर एग्जामिनर है वो कोई भी हॉस्पिटल का इक्विपमेंट आर्टिकल इससे रिलेटेड कुछ पूछ सकता है, हैंड वॉशिंग टेक्निक से रिलेटेड, बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन कर सकता है।
एवेलुएशन फॉर्मेट इसमें दिया गया। अब हम पूरा उसका जो शेड्यूल है वो देख सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल और कम्युनिटी हेल्थ सेंटर के लिए एक आपको लॉन्ग केस लेना पड़ेगा, एक शॉर्ट केस, मतलब एग्जामिनर आपको एक डिजीज़ कंडीशन से रिलेटेड कोई केस दे देंगे, एक दस नंबर का और एक पाँच नंबर का आपको लिखना होगा। आगे टाइम शेड्यूल भी दिया गया। इंटरनल एग्ज़ाम जो होने वाला है फोर्टी मार्क्स का होने वाला है। दस बुक, दस नंबर आपको लॉग बुक पे मिलने वाले हैं। फिर उसके बाद प्रैक्टिकल में भी आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए और जब एक्सटर्नल एग्जामिनर आएगा तो उसमें भी यही है, आपको फोर्टी मिनट्स दिए जाएंगे और आपको लॉन्ग केस एक दिया जाएगा, शॉर्ट केस दिया जाएगा ट्वेंटी मिनट्स के लिए। फिर काउंसलिंग एंड हेल्थ एजुकेशन के लिए आपको दस मिनट दिया जाएगा और वाइबा आपका थर्टी मिनट्स का होगा। टोटल सिक्सटी मार्क्स जो हैं वो एक्सटर्नल एग्जामिनर के लिए हैं एंड फोर्टी मार्क्स जो हैं वो इंटरनल एग्जामिनर के लिए हैं। और इसमें भी वही चीज़ है कि अगर पचास से ज़्यादा लोग होते हैं तो दो दिन में उन लोग का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा। फिर उसके बाद से आप यहाँ देख सकते हो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के लिए जो उनको फ़ंड दिया जाएगा, जो भी एग्ज़ामिनर आएगा तो बीस रुपये पर कैंडिडेट के हिसाब से दिया जाएगा। मैक्सिमम सात सौ पचास रुपये इंटरनल एग्ज़ामिनर को दिया जाएगा और साथ में ढाई हज़ार रुपये एक्सटर्नल एग्ज़ामिनर को एक दिन के लिए पे किया जाएगा। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी गई है कि प्रोसेस ऑफ इवैल्यूएशन जो भी होंगे फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको पाने होंगे थीरी में भी और प्रैक्टिकल में। मतलब कि अगर टू हंड्रेड का एग्ज़ाम है थियरी का, जिसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे और हंड्रेड क्वेश्चन तीन घंटे में आपको सॉल्व करने होंगे और हाफ हाफ मार्क्स मिलेंगे एक क्वेश्चन के, तो आपको उसमें फिफ्टी परसेंट पाने हैं। मीन्स कि आपको हंड्रेड, हंड्रेड नंबर में से फिफ्टी मार्क्स पाने हैं, तो आपको टू हंड्रेड क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है और थीरी और प्रैक्टिकल में दोनों में पास होना है। अगर आप किसी वजह से फेल हो जाते हो, यहाँ पे देख सकते हो, तो आपको नेक्स्ट एग्ज़ाम जब भी देना होगा तो चार हज़ार रुपये अलग से पे करने होंगे। और fail candidate will be appear for both theory and practical. अगर आप किसी एक में भी फेल हो जाते हो तो आपको नेक्स्ट बार थियरी और प्रैक्टिकल दोनों का एग्ज़ाम देना पड़ेगा। और अगर कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जो मतलब उसका थियरी आवर्स या प्रैक्टिकल आवर्स कंप्लीट नहीं है और वो एग्ज़ाम में नहीं बैठ पाया, तो उसके लिए फिर से जो नए बैचेज़ आएंगे उनके साथ में उनकी जो आवर्स हैं उसको कंप्लीट करना पड़ेगा। फॉर्मेट्स दिए गए हैं कि एग्ज़ामिनर के लिए फॉर्मेट दिए गए हैं कि जिन पे उनको मार्क्स देने हैं, तो ये सारे फॉर्मेट आप देख सकते हो। ये पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप यूपीएनएचएम की साइट पे जाके विज़िट कर सकते हो, वहाँ पे ऑफिशियली पीडीएफ आज इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे दी है। तो अगर इससे, इसके अलावा भी आपके पास अगर कोई डाउट है तो मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। जितने भी लोग थर्टीन ऑफ मार्च को एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, मेरी तरफ से उन्हें ऑल द बेस्ट, अपना बेस्ट दे के आएँ और जल्दी से जल्दी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का फाइनली जो टैग मिलने वाला है वो टैग ले लें और फाइनली अपनी ज्वाइनिंग ले लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई डाउट है तो मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं। Love you all, bye.